Good morning, good morning everyone, welcome to psc wallah। psc wallah में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम वरुण है और आज है 14 तारीख, 14 फरवरी है। आज वैलेंटाइन डे भी है, तो 14 फरवरी है और इस 14 फरवरी की सुबह में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज हम daily current affairs पढ़ेंगे, जैसा हम रेगुलर 9 बजे पढ़ते हैं सुबह में, तो आज भी हम उसी को जो है वो पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो very good evening, very good morning. चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि आज हम कौन-कौन से हेडलाइंस को देख रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट हेडलाइंस पर आज हम डिस्कशन करते हैं। सबसे पहला है ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत की राष्ट्रीय मान्यता प्रणाली दुनिया में 5वें स्थान पर है। पीएम मोदी ने 3 दिवसीय यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 का उद्घाटन किया। दिल्ली बाल अधिकार निकाय ने व्हाट्सएप चैटबॉट सेवा बाल मित्र लॉन्च की। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री प्राधिकरण ने भारत को अग्रणी निवेशक के रूप में नामित किया। खेलो इंडिया विंटर गेम्स का तीसरा संस्करण जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले के गुलमर्ग में शुरू होगा। आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप दक्षिण अफ्रीका में शुरू हो रहा है। एनआईए ने पे एज you drive वाहन बीमा पॉलिसी लॉन्च की। भारत ने फरवरी 2023 में कांगो गणराज्य का अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में स्वागत किया है। और यायात्सो लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल बन जाएगा। चलिए अब सबसे पहले क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? तो वर्ल्ड बैंक ने भूकंप प्रभावित तुर्की के लिए कितने अरब डॉलर की सहायता की घोषणा की है? यहां पर थोड़ी सी बातों को समझेंगे। तो सबसे पहले देखिए इसका आंसर क्या है, कितने अरब डॉलर की घोषणा की है। तो कितने अरब डॉलर है? 1.7, एक मिनट, 1.78 बिलियन डॉलर, अमीर, 1.78 बिलियन डॉलर जो है इस राशि की घोषणा विश्व बैंक ने की है। दूसरी प्रमुख बात आपको पता है, भारत ने इसके लिए ऑपरेशन दोस्त चलाया है। ऑपरेशन दोस्त, तो इंडिया ने इसके लिए तुर्की की सहायता के लिए ऑपरेशन दोस्त चलाया है। तो तुर्की की सहायता के लिए ऑपरेशन दोस्त चलाया, इसको लिख लेंगे। तो तुर्की की सहायता के लिए चलाया गया है।
दूसरी बात क्या है, इसमें जो मदद है वह किसके द्वारा की गई है? वर्ल्ड बैंक ग्रुप के द्वारा, यानी वर्ल्ड बैंक के द्वारा। अगर मैं कहूं, अगर मैं बात करूं वर्ल्ड बैंक की, तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 में हुई ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में। तो ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस यूएसए में हुआ, वहां पर इसकी स्थापना हुई। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद स्थिति काफी गंभीर हो गई थी, तो द्वितीय विश्व युद्ध में जो क्षति हुई थी उस क्षति की पूर्ति के लिए वर्ल्ड बैंक की स्थापना की गई। तो ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ, आईएमएफ भी इसमें आया है। तो ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में वर्ल्ड बैंक के साथ साथ आईएमएफ की भी जो है वो स्थापना हुई है, जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है। विश्व बैंक का काम क्या है? तो विश्व बैंक का काम जो ऋण है, ऋण देता है, तो लो इनकम कंट्रीज को यह ऋण देता है। साथ ही साथ यह जो है प्राइवेट जो निवेशक है, जो निजी निवेशक है, उनको भी सहायता प्रदान करता है। अगर हम बात करें तो इसका जो मुख्यालय है वो वॉशिंगटन में है। तो विश्व बैंक का मुख्यालय वॉशिंगटन में है, विश्व बैंक का मुख्यालय वॉशिंगटन में है, इसको लिख लीजिएगा। और अगर मैं बात करूं तो इसके जो अध्यक्ष हैं वो डेविड मालपास हैं। इसके अध्यक्ष कौन है? डेविड मालपास। अगर मैं बात करूं तो इसके तहत आपको पता है अन्य जो वर्ल्ड बैंक ग्रुप जिसको आप कहते हैं, वर्ल्ड बैंक ग्रुप, उसमें कौन कौन आता है? वर्ल्ड बैंक ग्रुप जिसको आप कहते हैं उसमें आपको पता है एक आता है आईबीआरडी, जो international bank for reconstruction and development है, यानी यह ऋण देने का काम करता है, क्रेडिट देता है, लोन देता है। दूसरा आपको पता है इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन है, आईडीए का काम है कि जो भी लो इनकम कंट्री है या फिर जो भी बिल्कुल अल्प विकसित देश है उनको यह ऋण प्रोवाइड कराता है। तीसरा है एमआईजीए यानी मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी, जिसको आप मीगा कहते हैं। यह क्या करता है? यह पॉलिटिकल क्राइसिस किसी कंट्री में नहीं है, यह प्राइवेट जो भी निवेशक है उनको यह गारंटी देता है कि इस देश में पॉलिटिकल क्राइसिस या राजनीतिक संकट उत्पन्न नहीं हुआ है। इसके बाद अगर हम बात करें तो आप एक देखिएगा international centre for international centre for dispute settlement, dispute settlement of जो प्राइवेट इन्वेस्टर्स हैं, तो इसके लिए भी एक संस्था है जो प्राइवेट इन्वेस्टर्स यानी निजी निवेशकों के मध्य अगर देशों में कोई डिस्प्यूट पैदा हो जाए तो उस डिस्प्यूट को भी यह समाप्त करने का प्रयास करता है यह संस्था। और एक पांचवी है जिसको आप जानते हैं आईएफसी, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन, जो क्या करता है, जो प्राइवेट कंपनियों को जो है ऋण मुहैया कराता है। तो वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर पांच आते हैं, IDA, international development association, IFC आता है, आईसीएसआईडी आता है जिसको आप international settle centre for settlement of investment disputes कहते हैं, फिर कौन आता है? फिर आता है एमआईजीए, जिसको आप मल्टीलेटरल गारंटी एजेंसी कहते हैं, और फिर आईबीआरडी कहा, कहा जाता है, जिसको आप जो International Bank for Reconstruction and Development कहते हैं। तो ये जो है ये आपको चीजें देखने को मिलेंगी। इसको जो है सामान्य तौर पर मैंने ऐसे लिख दिया है, वैसे इसको क्या कहा जाता है? International Centre for Settlement of Investment Dispute, ये इसको कहा जाता है आईसीएसआईडी, ठीक है। तो इसको भी आप शॉर्ट में भी लिख सकते हैं आईसीएसआईडी, ठीक है। तो ये पांच जो है वो वर्ल्ड बैंक के तहत आता है। तो उसी प्रकार से आप देखेंगे, देखो इस प्रकार से जब भी सवाल आपसे पूछे तो बिल्कुल आप ध्यान में रखिएगा कि वर्ल्ड बैंक के अंदर कौन-कौन सी चीजें हैं, वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर कौन-कौन से जो एजेंसी है वो आते हैं। साथ ही साथ आप देखिएगा कि इनके अध्यक्ष कौन है, इसका मुख्यालय कहाँ है। अगर मैं बात करूं तो इसके कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? इसके कुल सदस्यों की संख्या 189 मेंबर्स हैं, एक सौ नवासी मेंबर वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर आते हैं। तो इतनी सारी बातें आपको इस सवाल के लिए ध्यान में रखनी है और इतनी सारी चीजों को आप जो है वो याद करके भी रखिएगा। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। तो ये सवाल था तुर्की को कितनी सहायता वर्ल्ड बैंक ने दी है। चलिए अगला है कि which Indian athlete won gold in shot put event at Asian indoor athletics championship. Bharat के, भारत के किस एथलीट ने एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में शॉट पुट इवेंट में गोल्ड जीता है? तो शॉट पुट इवेंट में किसने गोल्ड जीता है? याद रखिएगा शॉट पुट इवेंट में किसने गोल्ड जीता है? तो तजपिंदर पाल सिंह तूर ने। याद रखिएगा सबसे पहली बात है कि यह जो है एशियन इंडोर एथलेटिक चैंपियनशिप की अगर मैं बात करूं तो इसको जो है वो कौन आयोजित करता है? तो एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो है इसको आयोजन कौन करता है? तो इसको एशियन एथलेटिक्स एसोसिएशन इसका आयोजन करता है, ठीक है। इसका आयोजन जो है वह कब से स्टार्ट हो रहा है? 2004 से स्टार्ट है। अगर बात करें तो 2023 में यह जो है वो कजाकिस्तान के अस्ताना में संपन्न हुआ है, कजाकिस्तान के अस्ताना में, ठीक है। अगर बात करें तो इसमें विनिंग कंट्रीज के नाम में देखेंगे तो इसमें कौन आपको दिखता है? इसमें आपको दिख रहा है जापान है, ठीक है। तो इस बार यह कजाकिस्तान के अस्ताना में संपन्न हुआ है। अगर बात करें तो एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में शॉर्ट पुट इवेंट में गोल्ड जीतने का काम जो है वो तजपिन, तज, तजिंदर पाल सिंह तूर ने किया है। इन्होंने 19.49 मीटर जो है वो थ्रो किया है, शॉर्ट पुट थ्रो किया है। अगर अन्य अगर हम इसमें व्यक्ति की बात करें तो करणवीर सिंह ने भी 19 जो है 19 वाला आंकड़ा जो है 19 मीटर थ्रो का आंकड़ा जो है वो करमवीर सिंह ने पार किया है। लेकिन जीता किसने है? जीता जो है शॉर्ट पुट थ्रो में तजिंदर पाल सिंह तूर ने है। लेकिन अगर 19 मीटर का आंकड़ा पार करने वाला थ्रो में 19 मीटर का आंकड़ा पार करने की बात करें तो वह करणवीर सिंह तूर है। तो यह बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अगर बात करें तज, तजिंदर पाल सिंह तूर की तो 2018 एशियाई खेलों में और 2019 आउटडोर एशियाई चैंपियनशिप में भी इन्होंने गोल्ड जीता था। तो 2018 और 19 में भी इन्होंने गोल्ड जीता हुआ है। और ट्रिपल जंप की अगर मैं बात करूं तो ट्रिपल जंप में कौन बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं? प्रवीण चित्रवेल। नाम ध्यान रखेंगे, प्रवीण चित्रवेल ने लगभग सोलह दशमलव फाइव नाइन एट मीटर का ट्रिपल जंप लगाकर रजत पदक जीता है। तो इनका भी नाम ध्यान रखेंगे कि ट्रिपल जंप में ट्रिपल जंप में प्रवीण चित्रवेल ने क्या किया है? सोलह दशमलव नाइन एट मीटर का जंप लगाकर क्या जीता है? रजत पदक जीता है। तो इन्होंने ट्रिपल जंप में जीता है। तो इसमें जो जो महत्वपूर्ण बातें हैं ये ध्यान रखिएगा कि एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप के शॉटपुट इवेंट में गोल्ड जीतने का काम गोल्ड जीता है तजिंदर पाल सिंह तूर ने। इसके अलावा ध्यान रखिएगा जो मैंने आपको बताया कि करणवीर सिंह ने 19 मीटर का आंकड़ा पार किया है, 19.49 मीटर का आंकड़ा तजिंदर पाल सिंह तूर का है। तजिंदर पाल सिंह तूर ने 2018 और 2019 में भी जो है वह गोल्ड जीता हुआ है। और प्रवीण चित्रवेल ने जो आपको ट्रिपल जंपिंग होती है उसमें 16.98 मीटर का जंप किया और उसके बाद इन्होंने इसमें रजत पदक जीता है। तो इतना अगर आपको ध्यान है तो यह सवाल आपके लिए बहुत ही आसान है। ठीक है, चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल क्या है? Who has been appointed as the new LG of the Union Territory of Ladakh? तो यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख के लिए किनको जो है वह नियुक्त किया गया है? ठीक है, बताइए किसको नियुक्त किया गया, किसी को पता है? चलो, तो किसको नियुक्त किया गया है? तो बीडी मिश्रा को लद्दाख का जो है वो एलजी नियुक्त किया गया है। अगर मैं बात करूं तो जैसा आपको पता है राज्यपाल, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। और राष्ट्रपति के तौर पे देखा जाए तो राज्यपाल जो है वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत बना होता है। प्रसाद पर्यंत कहने का मतलब है कि under the pleasure of the president होता है, यानी जब तक राष्ट्रपति चाहेंगे तभी तक राज्यपाल जो है वह अपने पद पर बना रहेगा। अगर मैं बात करूं दूसरा, तो आपने एक व्यक्ति का नाम सुना होगा जिसको लेकर काफी विवाद है, वह है अब्दुल नजीर। अब्दुल नजीर को भी आंध्र प्रदेश का चूंकि राज्यपाल बनाया गया, आंध्र प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया, इसको लेकर विवाद है क्योंकि यह अभी हाल में ही जनवरी महीने में इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जज से यह सेवानिवृत्त हुए हैं और जिसके कारण यह कहा जा रहा है कि क्या सरकार के लिए इन्होंने कुछ फेवर किया था क्या, जिस कारण से इनको तुरंत आंध्र प्रदेश का राज्यपाल बना दिया गया।
अगर बात करूं अब्दुल नजीर की तो बाबरी वाला जो डिसीजन है उसमें भी यह जज थे। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो डीमोनेटाइजेशन पैनल में भी यह शामिल थे। तो इसीलिए आरोप है कि सरकार के साथ क्या इन्होंने कुछ साठगांठ की थी क्या, जो इनको तुरंत सरकार ने आंध्र प्रदेश का राज्यपाल बना दिया। तो यह जो है एक सवाल उठ रहा है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर, राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर कहां के बन रहे हैं? बिहार के, या बिहार के जो है वह राज्यपाल नियुक्त हुए हैं। तो फागू चौहान की जगह कौन ले रहा है? फागू चौहान की जगह राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर ले रहे हैं। अगर रमेश बैस की बात करें तो रमेश बैस पहले झारखंड के भी थे, अब जो है वो महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं। तो बिल्कुल आपको ध्यान रखना है कि जो राज्यपाल अभी जो नवनियुक्त राज्यपाल हुए हैं उनका नाम बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो रिटायर्ड जस्टिस जो अब्दुल नजीर हैं उनको आंध्र प्रदेश का नया गवर्नर नियुक्त किया गया है। यह बात बिल्कुल ध्यान रखिए, क्योंकि यह सवाल आपसे पूछ सकता है, क्योंकि इन इनको लेकर काफी विवाद अभी चल रहा है। लेकिन अन्य की मैं अगर बात करूं तो आपको राजस्व रा, जो अगर bpsc दे रहे हैं तो राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर का नाम आपको ध्यान में होना चाहिए, ठीक है। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 12, अगर मैं बात करूं तो लगभग 12 राज्यों में, बिहार सहित 12 राज्यों में बड़े फेरबदल किए हैं और राज्यपालों की नई नियुक्ति की है, ठीक है। और उपराज्यपाल के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? बीडी मिश्रा। तो यह बात अगर आपको ध्यान रहेगा तो आपका काम बन जाएगा। यह रिटायर्ड ब्रिगेडियर है, रिटायर्ड ब्रिगेडियर, ठीक है। चलो, मैंने <clears throat> नाम भी पढ़ने में अंग्रेजी में आप लोगों को दिक्कत आ रही है, नहीं? ये नाम भी अगर अंग्रेजी में अगर आप पढ़ लेंगे तब भी दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। <clears throat> अगर नाम तो कम से कम हिंदी में पढ़ लो, अगर ज्यादा अगर इसी में यहीं पर लिख देंगे हिंदी अंग्रेजी दोनों, तो मेरे पास लिखने का कोई जगह नहीं बचेगा, ठीक है। ना मैं आपको कुछ बता पाऊंगा ना लिख पाऊंगा। तो कम से कम नाम को जो है वो कम से कम हिंदी में पढ़ लो, काम देगा। चलो, <clears throat> राष्ट्रीय रैंकिंग तीरंदाजी टूर्नामेंट में पुरुष रिकवर का खिताब किसने जीता है? अतानु दास, तरुणदीप रॉय, सुखचैन सिंह और पार्थ सालुनके। बताइए <coughs> यह किसने जीता है? तो यह बिल्कुल आसान सवाल है। तो यह काफी अनुभवी व्यक्ति है तरुणदीप रॉय। उन्होंने राष्ट्रीय रैंकिंग जो तीरंदाजी टूर्नामेंट है उसके अंतिम चरण में देखा जाए तो खिताब जीत लिया है, ठीक है। अब देखिएगा तो पूर्व राष्ट्रीय चैंपियन जो पार्थ सालुंके हैं, इस पार्थ सालुंके को हराया किसने? तरनदीप रॉय ने। तो ध्यान रखिएगा कि पार्थ सालुंके को ही तरनदीप रॉय ने अंतिम चरण में छह दो से हराया है। वहीं अगर सुखचैन सिंह की बात करें तो सूट ऑफ में भारत के नंबर एक खिलाड़ी अतानु दास को सुखचैन सिंह ने हराकर तीसरा स्थान प्राप्त किया है। अगर महिलाओं की बात करें तो सीनियर महिला रिकवर जो खिताब है वह किसने जीता है? अंकिता भगत ने, और उन्होंने मधु वेदवान को छह चार से हराया है। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखेंगे, इन सभी बातों से आपको इस परीक्षा में मतलब यहां से सवाल जो है वह पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा। अगर बात करें तो नेशनल रैंकिंग आर्चरी जो टूर्नामेंट है वह कहां हो रही है? नई दिल्ली में है, ठीक है, इसका आयोजन नई दिल्ली में है, तो सबसे पहले तो ये याद रखिए। दूसरा इसमें याद रखिए कि तीरंदाजी टूर्नामेंट में पुरुष रिकवर का खिताब, तो पुरुष रिकवर का जो खिताब है वह किसने जीता है? तो पुरुष रिकवर का खिताब जो है वह जीता है किसने? वह जीता है तरन तरन तरुणदीप तरनदीप राय ने, तरनदीप राय, ठीक है। यह ध्यान दीजिएगा, इन्होंने किसको हराया है यह भी ध्यान देना है। तो पूर्व जो स्टार हैं, पूर्व राष्ट्रीय चैंपियन अतानु दास को, तो इन्होंने हराया किसको? अतानु दास को। तो इसको लिख लीजिए आप हिंदी में ही, अतानु दास को हराया, ठीक है, छह दो से इन्होंने हराया है। अगर मैं बात करूं और, तो इसका आंसर तो सबसे पहले क्या हो जाएगा? तरनदीप रॉय। अगर मैं बात करूं तो समझ में आपको आना चाहिए कि एक मिनट, समझ में आपको आना चाहिए कि यहां पर एक जो महत्वपूर्ण बात है इसको भी आपको समझना पड़ेगा। सुखचैन सिंह के बारे में अगर मैं आपसे बात करता हूं तो सुखचैन सिंह क्या है? सुखचैन सिंह जो है वो शॉर्ट पुट में इन्होंने जीता है। अगर बात करें तो सुख, सुखचैन सिंह ने शॉर्ट ऑफ में, बस पूरा हिंदी में लिखिए, देखो ठीक है, ठीक ठीक है, ऐसे के बारे में बात होगा, ठीक है, इस पर आगे बात कर लें, इस पर आगे बात कर लें। आप लोग जो बीच में कुछ बोल देते हैं तो मैं भी बड़ा कंफ्यूज हो जाता हूं, ऐसे मत बोलिए, इसको अच्छे से समझिए पहले, ठीक है, इसको अच्छे से पहले समझने का प्रयास करिए। चलिए देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। सबसे पहले तो हम इसके आंसर पर जाते हैं, ठीक है, आराम आराम से समझते हैं। देखो यह हो कहाँ रहा है? नई दिल्ली में, ठीक है, यह ध्यान रहेगा। दूसरा जो महत्वपूर्ण बात है कि इसमें जीता कौन है? तरणदीप राय। किस चीज में? तो राष्ट्रीय रैंकिंग तीरंदाजी टूर्नामेंट में पुरुष रिकवर का खिताब इसने जीता है, पुरुष रिकवर का।
जो तीसरी, जो इसमें महत्वपूर्ण पॉइंट आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि इन्होंने हराया किसको, तो तरनदीप ने फाइनल में अगर देखा जाए तो हरा दिया किसको है, तो जो पूर्व राष्ट्रीय चैंपियन है, क्या नाम है, पार्थ सालुंखे। तो पार्थ सालुंखे को इन्होंने हराया है, ठीक है, छह दो से इन्होंने हराया है, ठीक है, ये बात आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। तो इसीलिए करेक्ट आंसर तो सिंपल जो है वह आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका, आपका इसका हो जाएगा अनुभवी तरनदीप राय। तो ये तो पहले ही क्लियर हो गया। अगर हम सुखचैन सिंह की बात करें जो दूसरा ऑप्शन है, तो सुखचैन, सुखचैन सिंह ने शॉट जो सूट ऑफ होता है, सूट ऑफ में भारत के नंबर वन खिलाड़ी अतानु दास को हराया है। तो सुखचैन सिंह ने किसको हराया है, अतानु दास को, याद रखिएगा अतानु दास को हराया। अगर मैं महिलाओं की बात करूं, अगर मैं महिलाओं की बात करूं तो महिलाओं में अगर देखा जाए तो सीनियर, सीनियर जो महिला रिकवर की बात करूं तो उसमें किसने जीता है, महिला रिकवर की बात करूं तो उसमें अंकिता भगत जीती हैं, अंकिता भगत, याद रखिएगा जो विनर है उसका नाम आप ध्यान में रख सकते हैं। तो इसको इसमें अंकिता भगत जीते हैं और मधु वेदवान को इन्होंने हराया है छह चार से। तो हराया किसको है ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं कि मधु वेदवान को हराया है छह चार से, ठीक है। तो इतनी बातें याद रखिएगा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, इसका करेक्ट आंसर तरनदीप राय है। तो ये बात बिल्कुल ध्यान में रखना है। चलिए, इंग्लैंड के किस खिलाड़ी ने हाल ही में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है? तो देखिए यह भी इंग्लैंड के हैं, जॉस बटलर भी इंग्लैंड के, इयन मॉर्गन भी और जो रूट भी। तो देखिएगा इसका करेक्ट आंसर हालांकि क्या है, इसका करेक्ट आंसर जो है वह है इयन मॉर्गन। अब देखिए इयन मॉर्गन काफी सफल कप्तानों में से इंग्लैंड के एक रहे हैं। अगर मैं इयन मॉर्गन के अलावा बात करूं तो इयन मॉर्गन के अलावा हाशिम अमला ने भी इस्तीफा दे दिया। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो सुरेश रैना ने भी इस्तीफा दे दिया है। अभी हाल में योगिंदर शर्मा ने, कमरान अकमल ने भी जो है वह इस्तीफा दे दिया है। तो अगर अन्य खिलाड़ियों की बात करूं तो उसमें जो मैंने आपको हसीम आमला, कमरान अकमल, योगिंदर शर्मा, इन सब का नाम लिया, इन सब को भी आप ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अगर मैं बात करूं थोड़ा सा, तो अब मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताऊं। अगर इयन मॉर्गन के बारे में बताऊं तो 2019 में जो 50 ओवर मैच हुआ था, 50 ओवर जो वर्ल्ड कप हुआ था, उस वर्ल्ड कप में जीत इन्होंने इनकी कप्तानी में दिलवाई गई थी। तो कप्तान यही थे, कप्तान जो है वो मॉर्गन ही थे, ठीक है। इसके अगर बाद में बात करूं तो अगर प्लेयर की बात करूं तो हसीम आमला, हसीम आमला, सुरेश रैना, सुरेश रैना, योगेंद्र शर्मा, योगिंदर शर्मा, और, और कौन है आपको अभी कमरान अकमल, कमरान अकमल, इन सब ने भी क्या दिया है, इन सब ने भी अभी रिटायरमेंट लिया है, इन सब में भी अभी रिटायरमेंट लिया है। तो यह भी आप ध्यान रखेंगे इन सभी का संबंध। और एक और है जिनका नाम आप जानते होंगे, एरॉन फिंच। एरॉन फिंच भी का भी नाम आप जानते होंगे, तो एरॉन फिंच का भी नाम ध्यान में रखिएगा, ठीक है। एरॉन फिंच का भी नाम ध्यान में रखिएगा क्योंकि यह भी जो है सो परीक्षा के लिहाज से काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, पहले विमेंस प्रीमियर लीग के ऑक्शन में भारत की स्टार बल्लेबाज स्मृति मंधाना को किस टीम ने खरीदा है? तो स्मृति मंधाना को तो भाई रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने खरीदा है। अब देखिए, तो पहली जो डब्ल्यूपीएल है, विमेंस प्रीमियर लीग है, इसकी नीलामी 2023 में मुंबई का जो जियो कन्वेंशन सेंटर है वहां पर हुआ, ठीक है। तो इसका उद्घाटन मुंबई के जियो कन्वेंशन सेंटर में हुआ है। इसमें स्टार बल्लेबाज कौन है? स्मृति मंधाना। तीन दशमलव चार जीरो करोड़ यानी लगभग तीन दशमलव चार जीरो खरीद करोड़ में इनकी जो है वो बोली लगी थी, जो इन पर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने इनको खरीद लिया। भारतीय टीम की जो कप्तान है हरमनप्रीत कौर, हरमनप्रीत कौर को मुंबई इंडियंस ने खरीदा है एक दशमलव आठ जीरो करोड़ में, ठीक है। यह जो है विमेंस प्रीमियर लीग का पहला सीजन है जो 4 से लेकर 26 मार्च 2023 तक मुंबई में खेला जाएगा और जिसका फाइनल मुकाबला 26 मार्च को होगा। इसमें कुछ कुल 22 मैच खेले जाएंगे। तो इतनी सारी जो डिटेल है ये आपको ध्यान में रखना है। तो इसका तो करेक्ट आंसर हो गया रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर। अगर मैं बात करूं तो खरीदा कितने में था, तो इनको खरीदा है तीन दशमलव चार जीरो करोड़ में, तीन दशमलव चार जीरो करोड़ में। अब देखिए यह जो है सो सबसे पहले डब्ल्यूपीएल की अगर बात करें तो यह जो है वो फर्स्ट है, पहला है, ठीक है। आई जो, जो इसका जो डब्ल्यूपीएल की जो बोली लगाई गई है, ऑक्शन जो हो रहा है वो मुंबई के कहां पर हो रहा है, मुंबई के जियो कन्वेंशन सेंटर में हो रहा है, जियो कन्वेंशन सेंटर। तो यह भी ध्यान रखिएगा, जियो कन्वेंशन सेंटर। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण है, कप्तान जो है इनकी हरमनप्रीत कौर, हरमनप्रीत कौर इनको कितने में खरीदा है ये कभी पूछ सकता है। तो इनको किसने खरीदा है, तो सबसे पहले मुंबई इंडियंस ने खरीदा है और कितने में खरीदा है, 1.80 करोड़ में इनको खरीदा है, ठीक है। तो यह बात ध्यान में रखिएगा। फाइनल जो मुकाबला है वो फाइनल मुकाबला 26 मार्च को होगा, फाइनल मुकाबला 26 मार्च को होगा। कुल मैच 22 खेले जाएंगे, कुल मैच 22 खेले जाएंगे।
ठीक है, ध्यान रखेंगे कुल मैच 22 होंगे, 22। तो इतने सारे फैक्ट्स जो हैं वो आप ध्यान में रख सकते हैं। ठीक है, याद रहेगा। हाँ, संगीता कह रही है मुंबई, बिल्कुल। ये कहाँ खेला जाएगा? जो ये डब्ल्यू पी एल है यानी विमेंस प्रीमियर लीग, जैसा हम लोग देखते हैं I P L होता है, तो उसी तरह से विमेंस प्रीमियर लीग जो है वो मुंबई में ही होगा और इसका ऑक्शन भी जो है वो मुंबई में ही हो रहा है। Correct answer Royal Challengers Bangalore है। Correct answer Royal Challengers Bangalore है। ठीक है, क्लियर है? पानी है सर? ओके, चलो अब कल आप लोगों को प्रूफ भी दिखाना है। हमने सोचा कल आप लोगों को प्रूफ भी दिखा दें कि हम लोग मेरे से current affairs से कितना सवाल आया है अंतिम दिन वाले से। देखो टोटल जो है अगर 25-26 सवाल पूछा होगा और अंतिम दिन की अगर मैं बात करूं तो आपका लगभग 18-19 सवाल जो है वो उसी से आया है। बिहार जीके से सवालों की संख्या कम है, लेकिन current affairs से सवाल जो है वो काफी पर्याप्त मात्रा में पूछे गए। 5-6 सवाल ही अलग आए हैं। इकोनॉमिक सर्वे और बजट का जो मैंने पीडीएफ दिया था उससे भी सीधा सवाल पूछा है, शहरीकरण वाला सवाल पूछा है, प्रति व्यक्ति आय वाला भी सवाल उसी से आपका पूछा गया है। ठीक है, तो ये सब बिल्कुल ध्यान में रखना है। तो लगभग 20 सवाल जो है वो आपको इससे आया है और इसका जो प्रूफ है वो आपको दिखाएंगे, तो नेक्स्ट क्लास में आपको वो दिखाएंगे भी कि कहां से सवाल आया है विथ लेक्चर। ठीक है, चलो अब अगर, अगर बात करें तो पीएम मोदी ने एशिया के सबसे बड़े air show, air show India 2023 का उद्घाटन किया। इसकी थीम क्या थी? तो सबसे पहले आपको बताना है कि एयर शो जो एयर इंडिया 2023 का जो उद्घाटन किया है इसकी थीम क्या है। उससे पहले आपको यह भी बताना पड़ेगा, यहां पर ध्यान दीजिएगा कि उससे पहले आपको यह भी बताना है कि यहां पर आपको कि ये जो है ये हुआ कहां है। एयर शो जो है, एयर शो इंडिया 2023 कहां हुआ है? तो यह हुआ है बेंगलुरु में। तो ध्यान देंगे यह हुआ कहां है, बेंगलुरु में। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम अपनी रक्षा कैपेसिटी यानी जो हमारी रक्षा सामर्थ्य है इसका प्रदर्शन करते हैं, रक्षा सामर्थ्य का हम प्रदर्शन करते हैं। ठीक है, तो इसमें अपनी हम कैपेसिटी को शो करते हैं। अगर तीसरी बात करें तो इसकी थीम क्या है, थीम क्या है तो the runway, the runway to a, to a billion, billion opportunities, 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 ये जो है इसका थीम है। तो the runway to the to a billion opportunities, यह जो है वो इसका थीम है। तो याद रखना है। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया है। तो मोदी जी ने किया है, बेंगलुरु में किया है। रक्षा सामर्थ्य का हम इसमें प्रदर्शन करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। मलयालम सिनेमा की किस एक्ट्रेस की 120वीं जयंती पर गूगल ने डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि दी है? देखिएगा, यह जो सवाल है ना, यह सवाल आपसे कभी भी परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो किसको जो है वह गूगल ने डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि दी है? तो क्या है? पी के रोजी। पी के रोजी को गूगल ने डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि दिया है। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा पी के रोजी। यहां से जो सवाल आपसे पूछ सकता है वह एक मलयालम सिनेमा से भी पूछा जा सकता है और उनकी कौन सी जयंती है यह भी पूछा जा सकता है। यानी पी के रोजी का संबंध किससे है यह भी आपसे परीक्षा में सवाल पूछ सकता है। तो ध्यान रखिएगा, मलयालम, मलयालम सिनेमा से इनका संबंध है। अगला क्या है? अगला जो है, इसरो ने एसएसएलवी, ध्यान दीजिए एसएसएलवी का क्या मतलब होता है? Small satellite launch vehicle. Rocket से कितने सैटेलाइट्स को लो अर्थ ऑर्बिट में स्थापित किया है? तो लोअर अर्थ ऑर्बिट में कितने को स्थापित किया है? तो देखो लोअर अर्थ ऑर्बिट में सबसे पहले तो तीन सैटेलाइट को स्थापित किया गया है। तो देखो सबसे पहले बात आपका यह भी हो जाएगा कि यह जो S S L V D two है यह क्या है, यह भी आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि भाई ये चीज क्या है। तो देखो जैसे मान लो कि हमें अगर मेट्रो स्टेशन जाना है तो हम किस चीज का इस्तेमाल करते हैं? तो हम गाड़ी का, हम बाइक का इस्तेमाल कर सकते हैं, हम फोर व्हीलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, हम साइकिल का इस्तेमाल कर सकते हैं और हम पैदल भी जा सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है कि हमारे जाने के लिए, डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए हम किसी चीज का सहारा लेते हैं। उसी प्रकार सैटेलाइट्स को अगर भेजना हो अंतरिक्ष में तो हम कैसे भेजते हैं? तो उसके लिए हमारे पास होता है लॉन्च व्हीकल। अब देखो अलग अलग लॉन्च व्हीकल हैं, जैसे आपने सुना होगा जीएसएलवी जो जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल है, फिर आपने सुना होगा पोल पीएसएलवी पोलर सिंक्रोनस जो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, पीएसएलवी का नाम सुना होगा, जीएसएलवी का नाम सुना होगा। अब ये सब क्या है, ठीक है, थोड़ा समझने का प्रयास करना है। अब देखो, अब अगर हमें जाना है यहां से मान लो 10 किलोमीटर, तो मैं उस चीज में किसका सहारा लूंगा? बाइक लूंगा, साइकिल लूंगा, या फिर मैं हो सकता है मेट्रो ले लूं, या फिर हो सकता है कि मैं गाड़ी ले लूं या फोर व्हीलर ले लूं। लेकिन अब मैं पता चला मुझे 10 किलोमीटर जाना है और मैंने ट्रेन का सहारा ले लिया, मैंने फ्लाइट का मतलब मैंने अगर हवाई जहाज मंगवा लिया, तो ये क्या है, ये पैसे की भी बर्बादी है और अब मेरे समय की भी बर्बादी है, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान में रखना है। तो ये पैसे की भी बर्बादी हो जाएगी, समय की बर्बादी हो जाएगी। तो इसीलिए अगर मान लो लो अर्थ ऑर्बिट में आपको चीजें भेजनी है तो इसके लिए आपको स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का सहारा लेना पड़ता है। इससे क्या होता है, इससे आपका कॉस्ट भी बचता है और साथ ही साथ इससे आपका समय भी बचता है। तो ये सब चीजें जो है वो आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो एसएसएलवी इसीलिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको छोटे डेस्टिनेशन तक जाना है तो जैसे आप बाइक गाड़ी का इस्तेमाल करते हैं तो ठीक उसी प्रकार हम एसएसएलवी का इस्तेमाल करते हैं। बड़े डेस्टिनेशन के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, ट्रेन, हवाई जहाज। तो उसी तरीके से हम बड़े डेस्टिनेशन की अगर बात करें तो हम जीएसएलवी, पीएसएलवी का इस्तेमाल करते हैं। तो यही एक तरह से लॉन्च व्हीकल है जो लेकर जाता है और यह छोटा लॉन्च व्हीकल है और इसमें कॉस्ट भी कम आता है और इसलिए इसरो जो है वह इससे फायदे में भी होता है। यह जो है तीन सैटेलाइट्स को लो अर्थ ऑर्बिट में स्थापित किया है एसएसएलवी डी टू ने। Uttar Pradesh global investors summit 2023 का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस शहर में किया जा रहा है? तो लखनऊ में किया जा रहा है। याद रखिएगा, Uttar Pradesh global investors summit 2023 का आयोजन लखनऊ में किया जा रहा है। तो यह किसका समिट है? तो यह जो निवेशकों का समिट है, मतलब निवेशकों को यहां पर बुलाया गया है और निवेशकों से यह कहा जा रहा है कि भाई आप उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाइए। तो इसलिए करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। चलो, फाइजर इंडिया ने किसे हाल ही में अपना नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? तो फाइजर इंडिया ने किसे अपना हाल ही में नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? मीनाक्षी, मीनाक्षी नेवतिया। क्या नाम है? मीनाक्षी नेवतिया, मीनाक्षी नेवतिया, ठीक है। चलो, किस देश ने ऊर्जा संकट पर देश में आपदा की स्थिति की घोषणा कर दी है? यह सवाल आपसे कभी भी पूछा जा सकता है। तो अफ्रीका देश का ही एक, अफ्रीका का ही एक देश है, उसका नाम क्या है? दक्षिण अफ्रीका। क्या है? दक्षिण अफ्रीका। तो इसमें इसको किसमें किसने घोषणा कर दी है? दक्षिण अफ्रीका ने, ठीक है। तो यह बात बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, दक्षिण अफ्रीका। चलो, अब आप लोग एक जो है ना आगे से हम लोग थोड़ा सा आप लोग भी यार रिवाइज करते चलो, हम भी रिवाइज करेंगे आपके साथ। बताइए सबसे पहले क्या था, क्या पढ़ा हमने? सबसे पहले हमने पढ़ा अर्थक्वेक हिट टर्की, और उसमें हमने देखा कि लगभग एक दशमलव सात आठ बिलियन डॉलर का हेल्प कर रहा है वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक पर हमने बात की कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप में पांच जो हैं वो वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंतर्गत आते हैं, जिसमें हमने बात किया इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन की, आईडीए की, जो लो इनकम कंट्रीज को लोन देता है। फिर हमने बात की आईबीआरडी की, जो international bank for reconstruction and development है, जो क्रेडिट लोन देता है देशों को। तीसरा हमने बात की इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन की, जो लोन देता है निजी यानी प्राइवेट इन्वेस्टर्स को। फिर हमने बात की एमआईजीए की, जो मल्टीनेशनल इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी है, वह इन्वेस्टमेंट के लिए गारंटी देती है कि आप इन्वेस्टमेंट करिए, यहां पर कोई पॉलिटिकल क्राइसिस नहीं है। पांचवा जो हमने पढ़ा international settle centre for settlement of investment dispute, वो हमने देखा कि अगर कोई इन्वेस्टर है और उनके मध्य जो है देश के और इन्वेस्टर के साथ कोई अगर अगर डिस्प्यूट पैदा हो गया है तो उसमें यह जो है आईसीएसआईडी हेल्प करता है। विश्व बैंक की हमने बात की कि इसमें मेंबर कंट्रीज की संख्या 189 है, इसके अध्यक्ष जो है वो डेविड मालपास है और इसका मुख्यालय वॉशिंगटन में है। तो यह विश्व बैंक को लेकर हमने बात की है जिसमें मदद किया है और अर्थक्वेक में विश्व बैंक ने लगभग एक दशमलव सात आठ बिलियन डॉलर का। अगर मैं बात करूं और तो इसके तहत जो ऑपरेशन भारत के द्वारा चलाया जा रहा है उसका नाम ऑपरेशन दोस्त है। एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप के बारे में भी हमने देख लिया, तो ये तो आसान था। गवर्नेंस में भी हमने देख लिया, इसमें हमने अब्दुल नजीर आपको याद करने कहा है कि अब्दुल नजीर को याद कर लीजिएगा, वह एससी के जज थे और उनको जो है क्या बना दिया गया, उनको बना दिया गया राज्यपाल, जिससे मामला थोड़ा और बिगड़ गया क्योंकि यह जो है निष्पक्षता पर सवाल उठाने लगा और उनके पद पर रहते समय उनके दायित्व पर सवाल उठाने लगा है। नेशनल रैंकिंग आर्चरी टूर्नामेंट हमने देख लिया, क्रिकेटर इयन मॉर्गन ने संन्यास ले लिया, यह हमने देखा। विमेंस प्रीमियर लीग का पहला संस्करण मुंबई में आयोजित किया जाएगा मार्च के महीने में, यह भी हमने देखने का प्रयास किया है। और जो है फिर हमने लास्ट में एरो इंडिया 2023 जो बेंगलुरु में हुआ, प्राइम मिनिस्टर ने इसकी उद्घाटन की है, उसके बारे में भी हमने समझने का प्रयास किया। तो यह था आज का हमारा टोटल जो है ओवरऑल एक न्यूज, ठीक है। तो याद रखिएगा इन सब सभी को। चलो ये आपका हो जाएगा, धन्यवाद।